तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वही पॉट है और उतने ही प्लांट्स इसमें अच्छी तरह से ग्रो कर रहे हैं और हर एक रूट के पास आप देख सकते हैं नए लीव्स निकल के आ रहे हैं। तो अभी इसकी स्टार्ट हो गई है, मतलब ग्रोथ अभी स्टार्ट हुआ है। तो इसमें मैं जब ग्रोथ के लिए इसको मैं लगाया था तो उसके बाद मैंने कुछ भी उसमें खाद या मैन्योर कुछ भी ऐड नहीं किया था, क्योंकि जस्ट टेंडर रूट्स होते हैं। अगर हम स्ट्रॉन्ग कुछ डालते हैं उनको रूट्स को तो वो मर जाते हैं या फिर ग्रो नहीं करते अच्छी तरीके से। अगर आप बड़े सी जगह में डालते हैं तो आप डाल सकते हैं, क्योंकि स्पेस बहुत ज़्यादा होता है। यहाँ पे स्पेस पॉट में बहुत कम है, तो आप डायरेक्ट इसको अच्छी तरह से ग्रो हो जाने के बाद ही कुछ खाद या मैन्योर फर्टिलाइज़र आप डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप ये पान का पौधा लगाते हैं गमले में या पॉट में, तो मिट्टी जो होती है बहुत ही लूज़, सॉफ्ट, नरम वाली होनी चाहिए। बहुत चिपचिपी मिट्टी नहीं होनी चाहिए, उसमें वो ग्रो नहीं करते, क्योंकि रूट्स फैल ही नहीं सकते चिपचिपी मिट्टी में। तो लूज़, हल्की सी सूखी टाइप ब्लैक कलर की मिट्टी जो होती है वही आपको यूज़ करनी है। और पानी इसको ज़्यादा नहीं लगता है, मीडियम पानी लगता है, मतलब एक दो दिन के बाद आप थोड़ा पानी इसमें डाल सकते हैं। दोस्तों, किसी वीवर ने मुझे ये पूछा था कि ये पौधा उनको कहाँ पे मिलेगा। ये नर्सरी में इजीली अवेलेबल होता है, ज़्यादा करके साउथ इंडिया में इसे ग्रो किया जाता है, लेकिन नर्सरी में भी अवेलेबल होता ही है, तो आपको आसानी से मिल ही जाएगा। पान के पौधे को घर में ग्रो करना बहुत ही शुभ माना गया है। साथ ही साथ इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। अगर आपका डाइजेशन अच्छा नहीं होता है तो आप रोज़ एक पान खा सकते हैं, उसमें कोई मसाला वगैरह कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे ही चबा के एक पान खाएंगे तो आपका डाइजेशन इंप्रूव हो जाता है। दोस्तों, ये मैंने पान का पौधा कैसे ग्रो करता है उसका वीडियो अपलोड किया था। उसके बाद मैंने ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च को भी कैसे आप गार्डन में, गमले में, छोटे से डिब्बे में लगा सकते हैं उसका वीडियो भी अपलोड किया है, वो भी वीडियो आप देख सकते हैं। तो अभी ये पौधा बहुत छोटा है, इसलिए मैंने कुछ भी फर्टिलाइज़र या कुछ खाद इसमें नहीं डाला है, लेकिन थोड़ा ग्रो हो जाने के बाद मैं इसमें कौन सा खाद डालने वाला हूँ उसके बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा और अपडेट आपको देता रहूँगा। तो अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, और आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you for watching health and fun life.